Writing style casual. नमस्ते सबको। आज मैं एक ऐसे विषय पर बात करूंगा जो पहली बार में थोड़ा कठिन लग सकता है, share market. लेकिन चिंता मत करो, मैं यहां इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने के लिए हूं ताकि आप समझ सकें कि यह सब क्या है। तो share market वास्तव में क्या है? इसे एक विशाल सुपरमार्केट के रूप में सोचें, लेकिन किराने का सामान खरीदने के बजाय आप कंपनियों के टुकड़े खरीद और बेच रहे हैं। इन टुकड़ों को शेयर या स्टॉक कहा जाता है। जब आपके पास एक शेयर होता है तो आप उस कंपनी के एक छोटे से हिस्से के मालिक होते हैं। बहुत बढ़िया है ना? अब शेयर बाजार में trading करना है कि ये शेयर एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक कैसे जाते हैं। आप शेयर तब खरीद सकते हैं जब आपको लगता है कि कोई कंपनी अच्छा करेगी, और जब आपको लगे कि यह सही समय है तो उन्हें बेच दें। इन शेयरों की कीमतें इस आधार पर बदलती हैं कि बाजार में हर कोई क्या सोचता है कि उनकी कीमत क्या है और शेयर बाजार कैसे व्यवहार करता है। खैर, यह अप्रत्याशित हो सकता है। यह ऊपर जाता है, यह नीचे जाता है। आर्थिक परिवर्तनों, राजनीतिक घटनाओं से लेकर मौसम तक हर चीज से प्रभावित होता है। यह निरंतर परिवर्तन ही शेयर बाजार को रोमांचक और हां, थोड़ा नर्वस करने वाला बनाता है। आपने बुलिश और बेयरिश बाजार जैसे शब्द सुने होंगे। ये बाजार के मूड का वर्णन करने के लिए सिर्फ फैंसी तरीके हैं। एक बुल मार्केट तब होता है जब कीमतें बढ़ रही होती हैं या बढ़ने की उम्मीद होती है, जो अर्थव्यवस्था में विश्वास दिखाता है। एक बैल को आगे बढ़ते हुए कल्पना कीजिए, बुल फेज में बाजार ऐसा ही महसूस होता है। दूसरी तरफ एक बियर मार्केट तब होता है जब कीमतें गिर रही होती हैं या गिरने की उम्मीद होती है, जो आत्मविश्वास की कमी का संकेत देता है। एक भालू को हाइबरनेट करते हुए सोचें, बाजार एक तरह से पीछे हट जाता है और धीमा हो जाता है। ये लो, शेयर बाजार उतना जटिल नहीं है जितना लगता है, है ना? यह सब शेयर खरीदने और बेचने, बाजार के व्यवहार को देखने और बुल और बियर चरणों के माध्यम से मूड को समझने के बारे में है। मेरे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और हे, स्टॉक की आकर्षक दुनिया में अपने पैर क्यों नहीं डुबोते? अगली बार मिलते हैं।